Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is part 2 of chapter 10, Systematic Savings and Investment of class 9th FMM. इस, इस वीडियो का, इस चैप्टर का पार्ट 1 हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा तो देख लीजिए। और एक बात यह है कि मैंने अभी थोड़े दिनों पहले एक वीडियो भी बनाया था इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन करके, अगर आपने नहीं देखा है तो बहुत से बच्चे मुझसे कह रहे थे कि class 9th के एक्सरसाइज के जो सॉल्यूशंस होते हैं दीदी वो हमें वो दे दो। तो I thought कि वीडियो बनाने में बहुत टाइम लग जाएगा, तो चलो Instagram पे पोस्ट कर देते हैं। तो मैं पोस्ट बना बना कर वहाँ पर पोस्ट कर रही हूँ। अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर लो ताकि आपको सब कुछ मिलता रहे। और अगर बीच में आपको किसी चीज़ की कोई पर्सनल क्वेरी वगैरह होती है तो आप वो वहाँ पर सॉल्व कर सकते हो ईजिली। अब हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज हम पढ़ने वाले हैं Speculation. Speculation क्या होता है? Short term investment are known as speculation. Speculation भी शॉर्ट टर्म investment ही होते हैं, ठीक है। Speculation में आप क्या करते हो, ये एक तरीके का investment है फंड्स का for a short period to get some returns. इतने बात आपको शॉर्ट टर्म investment से ही समझ में आ रही है। The speculator makes use of the fluctuations in the movement of price of an asset and has high risk. जो, जो स्पेक्यूलेटर होता है, जो इन्वेस्टर होता है, वो क्या करता है, मार्केट में जो किसी भी एसेट के प्राइस में जो मूवमेंट आती है, ऊपर नीचे जो होता रहता है, उसको वो लोग फ़ायदा उससे उठाते हैं। जैसे कि मान लो कि कोई शेयर अभी 10 रुपये का था, जैसे मैंने उसको ख़रीदा और वो थोड़े देर के बाद वो 20 रुपये का हो गया, तो मैं क्या करूँगी, मैं बहुत जल्दी से सेल कर दूँगी और ये एक शॉर्ट टर्म investment हुआ। हम्म, और बट आप यहाँ पर ये भी देखो कि इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क भी रहता है कि अगर किसी की चीज़ का वैल्यू 10 रुपये था तो कोई मतलब ऐसा गारंटी नहीं है कि वो 9 रुपये, 8 रुपये, 7 रुपये, 6 रुपये नहीं जाएगा, ऑफ कोर्स वो जा सकता है। तो जो Speculation होती है उसमें ही सारी रिस्क भी होते हैं और रिटर्न भी हाई मिल जाते हैं, तो दोनों चीज़ें हैं ये, ठीक है। अब आ जाते हैं, there are two main categories of speculators in stock market, mainly bulls and bears. ये बुल्स और बियर्स और स्टॉक मार्केट के कैटेगरीज स्पेक्यूलेटर होते हैं। मतलब बुल का मतलब होता है कि मार्केट में अगर बुल चल रहा है, मैं आपसे बोलूँगी तो इसका मतलब है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, जो प्राइसेस हैं वो बढ़ रहे हैं, मार्केट ग्रो कर रहा है। और बेयर का क्या मतलब है कि मार्केट स्लो डाउन में जा रहा है, डाउन जा रहा है, उसकी जो इंडेक्स है, जो मतलब उसका जो प्राइस है वो कम होते जा रहा है, ठीक है। अब आ जाते हैं why investment. Why investment मतलब anyone can choose investment with the objective of the following. अब investment आपको हम लोग जब से एफ में पढ़ाना शुरू करते हैं और आगे तक जब ट्वेल्थ तक पढ़ाएंगे तो हम आपको बार बार बोलेंगे कि आप इन्वेस्ट करो, अपने मनी को इन्वेस्ट करो। तो हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं? अगर आप वॉरेन बफेट नाम के व्यक्ति को जानते हैं तो वेरी गुड, और नहीं जानते हैं तो उनके बारे में थोड़ा पढ़िए, उनके बारे में देखिए। और एक बात जो उनकी बहुत फेमस है वो मैं आपको बताऊंगी यहाँ पर कि अपनी किसी किताब में वो लिखते हैं कि मुझे बहुत दुख होता है इस बात का कि मैं 11 साल की उम्र में ही मैंने शेयर बाज़ार में पैसा क्यों लगाया, मेरे को इससे पहले इसके बारे में क्यों नहीं पता था। जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग होती है तो उससे इनका पैसा इतना बढ़ गया 50-60 की उम्र में कि एक ये दुनिया के टॉप बिलियनियर में से आने लगे। हम्म? इन्हीं में से इसी चीज़ों को जानने के लिए, समझने के लिए हम लोग कहते हैं, हम लोग लोगों को बताते हैं कि investment करना चाहिए। अब कुछ ऑब्जेक्टिव होते हैं investment करने के, तो to get return on investment in the form of dividend, interest, capital gain और कैपिटल एप्रिसिएशन। कैपिटल गेन और कैपिटल एप्रिसिएशन ये लॉन्ग टर्म रियल एस्टेट वगैरह में मिलता है। कैपिटल जो आपने लगाया है उस पर आपको क्या गेन हुआ है, ये इसका मतलब है। कैपिटल एप्रिसिएशन मतलब आपकी कैपिटल की वैल्यू कैसे कैसे बढ़ रही है। डिविडेंड हमको शेयर पर मिलता है, कहाँ मिलता है? शेयर अगर आप किसी कंपनी के खरीदोगे तो वहाँ पर आपको डिविडेंड मिलेगा, और अगर आपने बैंक में अपना पैसा जमा करा रखा है तो आपको क्या मिलेगा? आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो ये सब टाइप के रिटर्न होते हैं अगर आप चाहते हो। और यहाँ पर मैं गाइस आपको एक बात बता दूँ कि जो छोटे-छोटे वीडियोस बनाने का ट्रेंड है ना, तो वो मैं सोच रही हूँ ना कि एक छोटा-छोटा टॉपिक लेके हम भी आपके डाउट्स को क्लियर कर सकें। क्या होता है, 20-25 मिनट का जो वीडियो रहता है उसमें कहाँ पे मेरा डाउट मिलेगा ये आपको नहीं पता रहता है, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। बट अगर 1-2 मिनट का वीडियो है और आपको लगता है कि भाई ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आती है, तो आप मुझे वो कमेंट्स में लिख दो, ताकि मैं 1 मिनट में या 2 मिनट में उस चीज़ को आपको बहुत अच्छे से समझा सकूँ, क्रिस्प रहेगा और आपको वो चीज़ें समझ में आने लगेंगी। टू अर्न अबव इन्फ्लेशन, और इन्फ्लेशन अगर हम सेकेंड पॉइंट की बात करें कि इन्फ्लेशन जिस तरीके से महंगाई बढ़ रही है उसको मीट करने के लिए भी हम अपने पैसे को, अपने पैसे की वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं। To safeguard the funds from various thefts. अब अगर आपने घर में पैसा रखा है तो थेफ्ट हो जाएगी, चोरी हो जाएगी, है ना। पर अगर आपने किसी जगह उसकी investment कर रखी है, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि 100% गारंटी है वहाँ से आप अपना पैसा लूज़ नहीं कर सकते, लूज़ कर सकते हो, इसके भी बहुत सारे चांसेस हैं, पर बहुत ज़्यादा इसके कम चांसेस है कि आपका पैसा पूरा लूज़ हो जाए। इसके चांसेस ज़्यादा हैं कि आप प्रॉफिट कमाओ। To get tax advantage like deduction and exemption from income. और कई सारे लोग एल आई सी वगैरह में पैसा लगा देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर हम इन सब में पैसा लगा देंगे तो हमारी इनकम का जो कुछ पार्ट है वो हमारे लिए सेफ भी होता रहेगा और ये टैक्स फ्री भी होता है। To create collateral security for future needs. Collateral security भी आप अपने फ्यूचर नीड्स के लिए तैयार कर रहे होते हो कि भाई फ्यूचर में अगर मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो भाई मेरे पास कुछ ना कुछ तो होना चाहिए ना जिससे मैं अपना जीवन काटूंगा या काटूंगी। तो उसके लिए आपको कोलेटरल सिक्योरिटी भी अगर आपने अपने पैसे को कहीं पर इन्वेस्ट कर रखा है तो आपके लिए ये हेल्पफुल रहेगा। अब आ जाते हैं कि किसी भी investment पर आप रिटर्न को कैसे कैलकुलेट करते हो? तो यहाँ पर एक फॉर्मूला दे रखा है जिसको आपको ध्यान से देखना है, होल्डिंग पर रिटर्न। क्या है फॉर्मूला कि आपका जो सेल वैल्यू है जिस पे आपने वो चीज़ बेची है माइनस में परचेज वैल्यू जिस पे आपने वो खरीदी है और आपको जो कैश रिसीव हुआ है वो, मतलब बेसिक इसको आप प्रॉफिट थोड़ा समझ सकते हो, और माइन आपको डिवाइड करना है परचेज प्राइस से और इंटू करना है हंड्रेड से। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा फॉर्मूला कम समझ में आएगा, यहाँ पे जो एग्जाम्पल है उसको ज़्यादा ध्यान से समझें तभी आपको चीज़ें और समझ में आएंगी। ये देखो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है, Mister Surya purchases a company's share for nine hundred and sold it for one thousand after a period of one year. During the period he also received a dividend of thirty five rupees. Find out the return. देखो यहाँ पर हम रिटर्न निकाल रहे हैं, जो सेल वैल्यू है, मिस्टर जो सूर्य हैं उन्होंने सौ नौ सौ रुपये का ये शेयर खरीदा था और उसको एक हज़ार रुपये में बेच दिया, और ये टाइम पीरियड के लिए जब एक साल के लिए उन्होंने इस शेयर को अपने पास रखा तो उन्हें कुल मिलाकर पैंतीस रुपये का डिविडेंड भी मिल गया। ठीक है, तो कुल मिलाकर रुपए कितने हुए हैं हमारे पास एक सौ पैंतीस। एक हज़ार में से नौ सौ माइनस करेंगे सौ और प्लस में हमने पैंतीस कर दिया, हंड्रेड प्लस में thirty five equals to one thirty five, और डिवाइड करना है हमें परचेज वैल्यू प्राइस से जो कि है नाइन हंड्रेड और इंटू करना है हंड्रेड से। तो कैसे होगा, आप टू जीरो से टू जीरो काट दो यहाँ पर, और यहाँ पर क्या करना है आपको नाइन से वन थर्टी फाइव को डिवाइड करना है, और जैसे ही आप इसको डिवाइड करोगे नाइन वन ज़ार नाइन और यहाँ पर फोर, यहाँ पर फाइव, नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव, तो ये हो गया फिफ्टीन। ठीक है, तो फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न आपको अपनी investment पर मिला है। तो अगर आप देखोगे, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप भी अगर इन्वेस्ट करने जाओगे तो आपको भी एकदम से पंद्रह परसेंट का, बीस परसेंट का या बहुत सारा रिटर्न मिलने लगेगा, I am not saying that. But अगर आप बैंक में अपना पैसा लगाते हो तो बैंक में आपको कभी भी इतना रिटर्न नहीं मिलता है। बैंक में अगर आप एफ डी भी कराओगे ना गाइस, तो आपको सात, साढ़े सात, आठ, इससे ज़्यादा I don't think कि कोई भी बैंक देता होगा। अगर देता भी होगा तो नौ, दस, इससे ज़्यादा कोई नहीं देगा। हम्म, बट यहाँ पर जब अगर आप investment करते हो तो आपको ये सारी चीज़ें मिल सकती हैं, आपको फिफ्टीन परसेंट तक का डिविडेंड, इसका इतना प्रॉफिट आपको रिटर्न इतना मिल सकता है। तो ये बात होती है, ये फ़ायदे हैं हमारे investment करने के। तो हमने आपको बताया कि रिटर्न क्या होता है investment के ऊपर। अब आ जाते हैं time value of money पे। A fixed sum of money given now and given after a period of time has different value. अगर आप इस टाइम में कोई पैसा किसी को दे रहे हो तो उसका वैल्यू अलग है, और अगर आप कुछ टाइम के बाद दे रहे हो तो उस पैसे का वैल्यू जो है वो अलग है। जैसे कि जब हम छोटे थे तो एक रुपये में हमारा काम चल जाता था, बट अगर अभी बड़े हो गए तो दस, बीस, पचास, सौ में भी काम नहीं चल पाता। क्यों? क्योंकि पैसे का वैल्यू जो है वो कम होते जा रहा है। Time value of money is a concept that addresses the way the value of money changes over a period of time. और टाइम वैल्यू ऑफ जो मनी है वो एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि मनी का जो वैल्यू जिस तरीके से चेंज हो रहा है टाइम के साथ साथ उसको दिखाती है। फॉर एग्जाम्पल, If you are given an option to receive 1000 today और after 5 years, what will be your choice? अगर मैं आपको कहूँ कि 1000 अभी ले लो या फिर 5 साल बाद दे दो, तो आप क्या कहोगे? अब ये तो मुझे नहीं पता कि आप क्या कहोगे, मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि मैं कहूँगी भाई मुझे अभी दे दो। What will be your choice? Your answer must be receiving the money today, है ना। आपने चलो आपने भी यही कह दिया कि भाई मुझे आज ही चाहिए, because any product you want to purchase today for 1000 may not be sold और made available for the same amount after 5 years. So the money you receive today is worth more than the promise और expectation that you will receive on a future date. मतलब आपको भी इस बात का पूरा आभास है कि जिस चीज़ को मैं अभी 1000 में खरीद सकता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि 5 साल के बाद भी वो चीज़ मुझे 1000 रुपये में मिल जाए। हो सकता है कि वो चीज़ 1100 की हो जाए, 1200 की हो जाए, या फिर वो चीज़ आपको नहीं मिले, कुछ भी हो सकता है। तो आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मुझे बिल्कुल समझ नहीं आता है कि लोग वीडियोस देख लेते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते, I really don't know. तो यार सब्सक्राइब कर लो, तभी तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिलेगी। चलो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।